नमस्कार दोस्तों, YouTube के जड़ी बूटी ज्ञान चैनल में आप सभी का एक बार फिर तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें क्योंकि वीडियो में दी गई जानकारी बहुत ही कीमती है जो आपके बहुत काम आने वाली है। तो दोस्तों आज जिस नायाब औषधि पौधे की जानकारी लेकर आए हैं उसका उल्लेख साहित्यिक शब्दमालाओं में भी खूब मिलता है, यानी कि कितने ही दृष्टांत ऐसे उपलब्ध हैं जो इस बूटी के ऊपर दिए गए हैं। यह वह औषधि है जिसे वराह प्रिय भी कहते हैं, क्योंकि वराह तालाबों से इसके कंदों को खींचकर खाते हैं। पुरातन विद्वानों ने इस बूटी को वचादि, कपूरादि व मुस्तादि वर्गों में तथा आधुनिक विद्वानों ने साइपरेशी वर्ग में सम्मिलित किया है। यह बूटी अनेक रोगों का नाश करने वाली औषधि है जिसे मुस्तक, मुस्ता, वरादि, मोथा, नागरमोथा, नटग्रास तथा cyperus scariosus आदि नामों से जाना जाता है। वैसे तो यह बूटी संपूर्ण भारत में पाई जाती है, लेकिन जल की अधिकता नम क्षेत्रों में अधिक होती है। यही नहीं, मुस्तक के पौधे वर्षा के मौसम में खूब फलते फूलते हैं, हरे भरे रहते हैं। इसके पौधे तृण जाति के बहुवर्षायु होते हैं। इनके छुप एक फुट से लेकर तीन चार फुट तक भी ऊंचे हो जाते हैं। इसका तना गोल, चिकना, नली जैसा होता है। इसके पत्रों की बात करें तो इसके पत्र घास के समान लंबे, पतले, रेखा युक्त होते हैं। इसके पुष्प छुप के ऊपर के सिरे पर निकली दो से चार पाँच ऊंची, चार पाँच फुट ऊंची ऊपर की ओर निकली बीस पच्चीस शाखाओं के गुच्छों वाली होती हैं। दोस्तों जिन पर त्रिकोणी डंडी पर हल्की सफेद आभा वाले हरे रंग के छोटे छोटे पुष्प लगते हैं जो बड़े गुच्छों में लगते हैं। यही नहीं, इन पुष्पों के साथ लंबे लंबे कुछ पत्र भी लगे रहते हैं। इसके पुष्प व फल जुलाई से दिसंबर माह में लगते हैं, जिसके जो फल लंबे होते हैं जिनमें गोल अंडाकार छोटे छोटे बीज निकलते हैं। इसकी जड़ मोटी, टेढ़ी मेढ़ी, काले रंग की कंदकार होती है। इसकी मुख्य जड़ें जो होती हैं उनके नीचे आधा इंच के घेरे में कसेरुक जैसी जड़ें होती हैं। मुस्तक यानी नागरमोथे के अगर भेदों की बात करें तो प्राचीन विद्वानों, ऋषियों, मुनियों ने इसके तीन भेद बताए हैं: भद्र मुस्तक, जल मुस्तक व नागर मुस्तक। इनमें एक मुस्तक की जड़ पतली, कम सुगंध वाली तथा नागर मोथे की जड़ मोटी व खूब सुगंध युक्त होती है।
विद्वानों का मत है कि दोनों मुस्तक के गुण धर्म जो है वो समान होते हैं। दोनों मुस्तकों में नागरमोथा यानी जल मुस्तक नदियों, तालाबों, जलाशयों के किनारे होता है, जबकि पतली जड़ वाला मैदानों, खेतों, खलिहानों, पोली भूमि में खूब होता है, जिसे भद्र मुस्तक कहते हैं। और इसका पौधा पाँच से पच्चीस इंच तक ऊंचा होता है। इसका आधार कंदाकार कुछ फूला होता है। इसके पत्र कम चौड़े चार पांच सिराओं युक्त लंबे होते हैं। दोस्तों, इसका पत्राग्र लंबा व गुच्छयुक्त होता है। इसके पुष्प दंड पर दस बारह शाखाएं होती हैं, जिन पर लालिमा युक्त श्वेत पुष्प मंजरी आती है, जिन पर रक्ताभ युक्त हरे छोटे पुष्प लगते हैं। इसका मूल छोटा काले रंग का होता है, जबकि इसका कंद मोटा, कठोर व अधिक सुगंध वाला होता है। अब बात करते हैं मुस्तक के गुण, धर्मों, प्रकृति, विपाक आदि के बारे में। मुस्तक को उत्पत्ति क्षेत्रों, देश काल, वातावरण के अनुरूप भी गुणों का इसके वर्णन किया गया है। यानी नम आर्द्र जलीय क्षेत्रों में होने वाला मोथा श्रेष्ठ व अधिक गुणकारी माना गया है, जबकि नम व शुष्क दोनों प्रकार के मिले जुले क्षेत्रों में होने वाला, पैदा होने वाला जो मोथा है वो मध्यम गुणों वाला माना गया है। जबकि शुष्क क्षेत्रों में यानी सूखे क्षेत्रों का जो नागरमोथा होता है वो अधम यानी बहुत कम गुणयुक्त माना गया है। मोथा में तिक्त, कटु, कषाय रस होता है, वहीं यह लघु रुक्ष गुण वाला होता है। इसकी प्रकृति शीत यानी ठंडी होती है। इसका विपाक कटु होता है। यही नहीं, यह कफ पित्त का शमन करने वाली अच्छी बूटी है। चलो दोस्तों, अब बात करते हैं इस बूटी के मोथा के प्रयोज्य अंगों, मात्रा, अनुपान, प्रभाव आदि के बारे में। मुस्तक के कंद व मूल का ही औषधि व सुगंध हेतु प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, सुगंधित पदार्थ, एसेंस वगैरह भी, धूप बत्ती और बहुत सारे सुगंधित पदार्थ भी इसके बनाए जाते हैं। दोस्तों, अगर मोथा बूटी के मूल चूर्ण का प्रयोग करते हैं तो दो से पाँच ग्राम तक, अगर क्वाथ का प्रयोग करते हैं तो पचास से सत्तर एम एल तक, और अगर स्वरस लेते हैं तो पाँच से दस एम एल तक आयु, बल, प्रकृति, देश काल, वातावरण आदि का ध्यान रखते हुए कर सकते हैं। दोस्तों, निषेध विशेष की बात करें तो इसकी अधिक मात्रा का सेवन हानिकारक होता है, अतः उचित मात्रा का ही प्रयोग करना चाहिए। अधिक मात्रा से रक्त विकार, कंठ विकार, फेफड़ों के रोग उत्पन्न हो सकते हैं। अतः अधिक मात्रा सेवन के दोषों के निवारण हेतु शर्करा, सौंप, अनिसून आदि द्रव्यों का सेवन कराना हितकर होता है। ये पदार्थ अति सेवन के दुष्प्रभावों का दमन कर देते हैं। चलो दोस्तों, अब बात करते हैं मुस्तक यानी नागरमोथा के कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में। इस बूटी को भगवान चरक ने पाचन संस्थान के लिए अति उपयोगी बूटी कहा है। इसके संयोग से कुटजादि क्वाथ, समंगादि क्वाथ, कुटजाष्टक वटी, किरातक किरातादि क्वाथ, बिल्वादि क्वाथ, विडंगादि क्वाथ आदि हजारों प्रकार की औषधियाँ, खूब विख्यात औषधियाँ, रोगनाशिनी औषधियाँ बनाई जाती हैं। यही नहीं, सुंठ्यादि क्वाथ, धन्या धन्यकादि क्वाथ, नागरादि क्वाथ, पाठादि चूर्ण, भूनिम्बादि चूर्ण आदि भी बनाए जाते हैं। यह गुणकारी बूटी पाचन संस्थान के रोगों, अग्निमांद, अम्लपित्त, अरोचक, छर्दी, शूल रोग, कफज शूल, परिणाम शूल, स्तनों की वृद्धि, विकास की कमी, कांडू, अपस्मार, ज्वर, आंत की सूजन, अतिसार, ग्रहणी, जलोदर तथा कब्ज आदि रोगों का, आमवात आदि रोगों का नाश करने में बहुत गुणकारी है। यही नहीं, इस नायाब बूटी में शर्करा, वसा, कार्बोहाइड्रेट, निर्यास, अक्षार आदि गुणकारी तत्व खूब पाए जाते हैं। दोस्तों, अगर स्त्रियों के स्तनों का विकास व वृद्धि कम हुई है तो दोस्तों नागरमोथा के चूर्ण का लेप स्तनों पर लगाने से स्तनों की खूब वृद्धि हो जाती है। दोस्तों, अगर आंत शोथ यानी आंतों में सूजन हो गई है, मीठा मीठा दर्द रहता है, पेट में भारीपन रहता है, तो नागरमोथा, सुंठी, मोचरस, सोना पाठा, धाय पुष्प सभी पांचों औषधियों का सूक्ष्म चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को दो से तीन ग्राम की मात्रा में जल या मट्ठे के साथ सेवन कराने से लाभ हो जाता है। दोस्तों, अगर अतिसार यानी दस्तों की समस्या है तो नागरमोथा, धनिया, बेलगिरी, सुंठी, सुगंधबाला सभी का जौकुट चूर्ण बना लें। इस चूर्ण का क्वाथ बनाकर पिलाने से।
बहुत अच्छा लाभ होता है। यह अतिसार की सर्वोत्तम औषधि मानी गई है। दोस्तों, अगर प्रसव के बाद स्त्री का गर्भाशय शुद्ध नहीं हुआ है तो इसके सेवन से प्रसूता का गर्भाशय शुद्ध हो जाता है। नागरमोथा का चूर्ण या फांट बनाकर उचित मात्रा में पिलाने से गर्भाशय संकुचित हो जाता है तथा दूषित रक्त निकल जाता है। अगर आमवात रोग की समस्या है, श्वेत कफीय व चिकना पदार्थ जैसी आम या आंव निकलती है, आंतों में संचित होकर परेशानियों का कारण बनी है, जोड़ों में, हाथ पैरों में दर्द पीड़ा चटकन होती है, हड़ फूटन रहती है, तो मुस्तक, शतावर, अमृता, पीपली, हरड़, बच तथा सोंठ का जोकुट चूर्ण बनाकर रख लें। इस जोकुट चूर्ण का क्वाथ बनाकर पिलाने से आमवात रोग भागने लगता है। दोस्तों, अगर भस्मक रोग हो गया है, बार बार भूख लगती है, खाते खाते भी भूख शांत नहीं होती, तो यह योग प्रबल हुई पाचक अग्नि जिसके कारण भस्मक रोग हुआ है को शांत करके भूख को नियंत्रित कर देता है। इसके लिए मुस्तक, विडंग, हरड़, बहेड़ा, आंवला व अपामार्ग सभी का सूक्ष्म चूर्ण बनाकर दो से तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम भैंस के दूध के साथ सेवन कराने से भस्मक अग्नि शांत हो जाती है। दोस्तों, अगर मूत्र अधिक आता है, बार बार आता है, बिना इच्छा के ही मूत्र निकल जाता है, मूत्र नहीं रुकता, तो यह योग न केवल मूत्र को नियंत्रित करता है बल्कि मूत्राशय को ताकतवर बनाकर मूत्र संग्रहण की जो क्षमता है उसको भी बढ़ा देता है। इससे नींद में मूत्र निकलने की समस्या में भी लाभ हो जाता है। इसके लिए नागरमोथा, बालछड़, उस्त खद्दूश, कुंदरू गोंद, सुआ सुपारी तथा सिया जीरा सभी को 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर मिलाकर सूक्ष्म चूर्ण बनाकर रख लें तथा चूर्ण को 70-80 ग्राम शहद में मिलाकर उसका अवलेह बना लें। इसे दो से चार ग्राम की मात्रा में सुबह चाटने से बहुत लाभ हो जाता है। इस प्रकार दोस्तों नागरमोथा बहुत ही गुणकारी रोगनाशक बूटी है। तो दोस्तों जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय आयुर्वेद।